हेलो गाईज, वेलकम तो मैं यूट्व चैनल, आज हम बात करने वाले हैं कि हमें केरेटीन करवाना चाहे है या नहीं, डेफिनेटली वीडियो के एंड तक आप लोग शौर हो जाओगे कि आपको केरेटीन करवाना है या नहीं, वीडियो को एंड तक देखना गाईज, लेट स्टार्ट दे वीडियो, गाईज, इंडिया में बहुत सारे केरेटीन बैन हो चुके हैं, फिर भी लोग उन्हें यूज करते हैं, गाईज, केरेटीन में एक्सेस लेवल ऑफ केमिकल होता है, अब आपको मैं बताना है केरेटीन एक्सेप्ट और रिलीज कर लेते हैं, लाइक वाटर, डस्ट और एक्सेक्टर, एंड एर बहुत स्मूथ, और शाइनी हो जाते हैं, यूज कि लोग वाइज बहुत अच्छा दिखता है, केरेटीन के बाद हैर स्टेट भी हो जाते हैं, अभी केरेटीन ना करने के रिजन बहुत सारे हैं गाइज उस केरेटीन में फोमल डिहाइड होता है जो कि स्कल और हेर्स के लिए अच्छा नहीं है उससे आपके हेर्स डेमेज कंप्लिटली डेमेज हो सकते हैं एन उकर एक और बात गाइज केरेटीन के प्रोसेस में फ्यूम निकलता है जो कि वह बहुत इचिंग एलर्जी और बहुत सारे चीज़े हो सकते हैं ये केरेटीन केमिकल के यूज से आपके हेर फॉस, इचिंग, प्रॉल्डम, डेंडर्फ, एलर्जी बहुत सारे ऐसे इंफेक्शन टाइप भी हो सकते हैं गाइज अगर आपको केरेटीन करवाना ही है तो आप किसी प्रॉसेशनल सेलियून में जाके कराए, प्रॉसेस जो इसको कम्प्रीटी प्रॉपर होना चाहिए और केरेटीन के बाद भी आपको बहुत सारे प्रिकॉशन लेने पड़ते हैं वह आपको प्रॉफेशनल सेलियून में जाके बता देंगे आपको कि क्या-क्या हो सकते हैं मेरे सबसे तो केरेटीन नहीं करना चाहिए गाइज केरेटीन के benefit short period तक ही रहता है I mean short time तक ही रहता है और केरेटीन के side effect long time तक hair fall hair damage और बहुत सारे infection और allergies हो सकती है अगर केरेटीन आपको आपके hair पे या skull पे शूप नहीं करता है तो आपको long time period तक यह issue हो सकते है and guys at the end में यह बोलना चाहूंगा करवाना है या नहीं that's up to you guys so guys if you like this video please like share and subscribe my youtube channel thank you for watching